नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बदलाव संकल्प सभा में गरजे टाइगर जयराम महतो, आज नहीं जागे तो सब कुछ लूट जाएगा। Jharkhand मुश्किल दौरे से गुजर रहा है। दो दशक बाद भी झारखंडियों के लिए नीति नहीं बन पाई है। नियोजन नीति भी अब तक नहीं बन सकी है। Jharkhand की जमीन को बाहरी लोग लूट रहे हैं। ये बातें रविवार को हजारीबाग जिले के चौपारण ब्लॉक मैदान में आयोजित बदलाव संकल्प सभा को संबोधित करते हुए झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के केंद्रीय अध्यक्ष टाइगर जयराम महतो ने रविवार को कही। टाइगर जयराम महतो को सुनने के लिए बड़ी संख्या में लोग जुटे थे। जयराम महतो ने कहा है कि 60-40 नियोजन नीति झारखंडियों के जनमानस के खिलाफ है। राजनीतिक गलियारों में भी झारखंडियों के साथ भेदभाव है। ऐसे में सभी Jharkhand वासियों को एकजुट होकर यह लड़ाई लड़नी है। आज नहीं जागोगे तो आने वाली पीढ़ियां हमें माफ नहीं करेगी। हजारीबाग में राजनीतिक गलियारियों में बाहरियों का कब्जा है, उसे उखाड़ फेंकने का समय आ गया है। भावनाओं को बहने का समय नहीं है। 2024 में हजारीबाग का सांसद हजारीबाग का होगा, यही कहने आया हूँ। गुजरात, बंगाल, यूपी, पंजाब एवं बिहार में बिहारी तो Jharkhand की राजनीति में क्यों नहीं झारखंडी। दो दशक का हिसाब लेने का समय आ गया है। Cm Hemant की मां की तबीयत बिगड़ी, रांची हिल व्यू अस्पताल में भर्ती। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मां रूपी सोरेन की तबीयत बिगड़ गई है। इसके बाद उन्हें इलाज के लिए Ranchi स्थित बरियातू के हिल व्यू हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। बताया जा रहा है कि Cm Hemant सोरेन की मां रूपी सोरेन को सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। अस्पताल के डॉक्टरों ने कहा है कि उन्हें चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से समस्या यह आई है। हालांकि घबराने की बात नहीं है, स्थिति नियंत्रण में है। बता दें कि इससे पहले हेमंत सोरेन के पिता और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष शिबू सोरेन की तबीयत नई दिल्ली में बिगड़ गई थी। इसके बाद उन्हें सर गंगा अस्पताल में भर्ती कराया गया था। पलामू में 13 अक्टूबर को बंद रहेंगे ये शिक्षण संस्थान। Jharkhand राज्य वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के घोषित कार्यक्रम के तहत 13 अक्टूबर को पलामू प्रमंडल के आयुक्त कार्यालय के समक्ष एक दिवसीय महाधरना दिया जाएगा। इस दिन प्रमंडल के सभी वित्त रहित स्कूल बंद रहेंगे। यह निर्णय रविवार को स्थानीय सत्यम रेस्ट हाउस में आयोजित Jharkhand राज्य वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा की बैठक में लिया गया। इसकी अध्यक्षता मोर्चा के गढ़वा जिला अध्यक्ष वीरेंद्र तिवारी ने की है। मोर्चा के पलामू संयोजक प्रोफेसर अरविंद कुमार सिन्हा ने पलामू प्रमंडल के सभी इंटरमीडिएट कॉलेज, उच्च विद्यालय, संस्कृत व मदरसा विद्यालयों में ताला बंद कर सभी शिक्षक व कर्मचारी महाधरना में शामिल होने का आह्वान किया है।
जेलों में बढ़ रहा बोझ घटाने की आवश्यकता। जेलों में बोझ बढ़ रहा है और क्षमता से तीन गुना से अधिक बंदी रह रहे हैं, जिसे घटाने की आवश्यकता है। जुडिशियल अकादमी Jharkhand व पूर्वी सिंहभूम जजशिप द्वारा रिमांड व जमानत न्याय शास्त्र पर लोयला स्कूल स्थित फेजी सभागार में क्षेत्रीय सम्मेलन हुआ। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित करते हुए Jharkhand हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश संजय मिश्र ने ये बातें कही है। उन्होंने कहा है कि वर्तमान में जेल में सजायाफ्ता के साथ साथ विचाराधीन व वैसे कैदी भी रह रहे हैं जिनकी सजा पूरी हो चुकी है या लंबे समय से जिन्हें दोषी करार नहीं दिया गया है। ऐसे सभी मामलों सहित रिमांड पर जल्द निर्णय लेने पर जोर दिया। मुख्य न्यायाधीश ने जोर देते हुए कहा है कि इसके लिए जरूरी है कि न्यायिक सदस्य नियमित रूप से जेलों का दौरा कर वहां की स्थिति परिस्थिति को देखे। रंगदारी नहीं तो काम नहीं, नक्सलियों ने कर्मचारियों को पीटा। Jharkhand में एक बार फिर नक्सलियों ने एक सरकारी प्रोजेक्ट के ऑफिस पर हमला कर पाँच लाख रुपए की रंगदारी मांगी है। नहीं देने पर जान से मारने की धमकी देते हुए मारपीट और आगजनी की है। घटना की जानकारी मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की छानबीन शुरू कर दी है। यह मामला Jharkhand की राजधानी Ranchi से सटे लापुंग थाना क्षेत्र के दोलीचा का है। नक्सलियों ने यहां वारदात उस समय अंजाम दिया है जब राजधानी में बैठे अधिकारी नक्सलियों से निपटने की कार्ययोजना बना रहे थे। अभी दो दिन पहले खुद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने दिल्ली में इसी मुद्दे पर इन अधिकारियों के साथ बैठक की थी। इस बैठक में प्रदेश के मुखिया हेमंत सोरेन, डीजीपी अजय कुमार सिंह और मुख्य सचिव सुखदेव सिंह भी शामिल हुए थे। Jharkhand मौसम। Jharkhand के सभी जिलों में मौसम का मिजाज शुष्क रहेगा। मौसम विभाग की माने तो 13 अक्टूबर तक बादल छाए रहेंगे। 12 और 13 अक्टूबर को संताल परगना के कुछ इलाकों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। 13 अक्टूबर को राजधानी Ranchi के आसपास के इलाकों में हल्की बारिश हो सकती है। इस दौरान अधिकतम तापमान 31 से 32 डिग्री सेल्सियस के बीच हो सकता है, जबकि न्यूनतम तापमान 22 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। मौसम विभाग के विशेषज्ञ डॉक्टर अभिषेक आनंद की माने तो फिलहाल बारिश की कोई संभावना नहीं है। हालांकि बादलों के आने पर हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। उन्होंने बताया है कि अधिकतम तापमान 30 के ऊपर ही रहेगा। दिन में धूप थोड़ी परेशान कर सकती है। वर्ष में दो बार होगी बोर्ड परीक्षा, दोनों देना जरूरी नहीं। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा है कि दसवीं और बारहवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाओं में साल में दो बार शामिल होना अनिवार्य नहीं होगा। उन्होंने कहा है कि एक बार अवसर मिलने के डर से होने वाले तनाव को घटाने के लिए यह विकल्प पेश किया जा रहा है। प्रधान ने कहा है कि हमारी कोशिश है कि 2024 से साल में दो बार परीक्षाएं आयोजित की जाए। प्रधान ने एक समाचार एजेंसी को दिए गए साक्षात्कार में कहा है कि विद्यार्थियों के पास इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा जेईई की तरह ही साल में दो बार दसवीं और बारहवीं कक्षाओं की बोर्ड परीक्षा में शामिल होने का विकल्प होगा। ये अपना सर्वश्रेष्ठ स्कोर चुन सकते हैं, लेकिन यह वैकल्पिक होगा, कोई बाध्यता नहीं होगी।
हजारीबाग में शौर्य यात्रा से लौट रही बस पर पथराव। हजारीबाग के पेलावल में रविवार की देर शाम करीब पौने नौ बजे कुछ लोगों ने पथराव कर दिया। इस घटना में बस में सवार महिलाओं समेत दस यात्री चोटिल हो गए। यह बस Ranchi में आयोजित शौर्य यात्रा से लौट रही थी। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और हालात को काबू किया। हजारीबाग के एसपी चौथे मनोज रतन ने बताया है कि बस में सवार लोग जब पेलावल के एक धर्म स्थल से गुजर रहे थे, तभी दूसरे पक्ष के लोगों ने आपत्तिजनक नारे लगाने की शिकायत की। हालाँकि मौके पर पुलिस पहुँच गई और स्थिति को नियंत्रण में कर लिया है। बस को कटम सांडी भेज दिया गया। हो हंगामा कर रहे लोगों को घरों के अंदर कर दिया गया है। कुर्मी समाज आंदोलन और तेज करेगा। टोटेमिक कुर्मी कुर्मी समाज की विचार गोष्ठी रविवार को पुरानी विधायक आवास क्लब में हुई। इसमें अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने की मांग को लेकर समाज की ओर से इक्कीस नवंबर को मुख्यमंत्री आवास घेराव का निर्णय लिया गया। बताया गया कि घेराव में लाखों की संख्या में कुर्मी समाज के लोग पारंपरिक वेशभूषा में शामिल होंगे। संयोजक शीतल ओहदार की उपस्थिति में हुई गोष्ठी में रेल टेक्का आंदोलन की समीक्षा, केंद्रीय गृह सचिव से होने वाली वार्ता, मनोहरपुर घाघरा में रेल टेक्का आंदोलनकारियों को जेल से जल्द से जल्द बाहर निकालने पर चर्चा हुई है। अर्जुन मुंडा ने कहा, केंद्र के पास कुर्मी को एसटी का कोई प्रस्ताव नहीं। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा से मौजूदा सबसे ज्वलंत मुद्दा कुर्मी जाति को आदिवासी का दर्जा देने की मांग से संबंधित सवाल पूछे जाने पर उन्होंने नए तथ्य बताए हैं। मुंडा ने कहा, यह संवैधानिक मुद्दा है, इसकी अपनी औपचारिकताएँ हैं, इसके आधार पर ही चीज़ों को देखा जाता है, इसे राजनीतिक दृष्टिकोण से देखना उचित नहीं है। देश में कई संस्थाएँ ऐसी है जो स्वतंत्र रूप से काम कर रही है, जैसे चुनाव आयोग, सेंसर ऑफ इंडिया, न्यायपालिका आदि। इसकी अलग अलग भूमिका है। ऐसे में हमें इन्हें इनके दायित्व पर छोड़ना चाहिए। फिलहाल केंद्र के पास कुर्मी को आदिवासी का दर्जा देने का कोई मामला लंबित नहीं है, क्योंकि राज्य सरकार ने यह कहते हुए पत्र वापस ले लिया है कि इस पर विचार करने की आवश्यकता नहीं है। रेल रोको आंदोलन की हुई समीक्षा। टोटेमिक कुर्मी समाज के बैनर तले पुराना विधानसभा विधायक क्लब में सभी कुर्मी एवं कुर्मी नामधारी संगठनों की विचार गोष्ठी रखी गई। इस विचार गोष्ठी की अध्यक्षता कुर्मी समाज के मुख्य संयोजक शीतल ओहदार ने की है। विचार गोष्ठी में रेल टेका आंदोलन की समीक्षा की गई। Jharkhand के मुख्य सचिव से वार्ता के नफा नुकसान पर भी चर्चा की गई और केंद्रीय गृह सचिव से होने वाली वार्ता के मुख्य बिंदुओं को चिन्हित किया गया है।
एससी एसटी की सुरक्षा के लिए कानून है, दुरुपयोग के लिए नहीं। Jharkhand high court. SC ST मामले में भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव को Jharkhand हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली है। हाई कोर्ट के जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी की अदालत ने प्रतुल शाहदेव की ओर से दायर क्रिमिनल रिट याचिका पर सुनवाई के बाद उसे स्वीकार कर लिया। साथ ही उनके खिलाफ लातेहार के बालूमाथ थाना में दर्ज एससी एसटी केस सहित निचली अदालत में चल रहे सारे क्रिमिनल प्रोसीडिंग को निरस्त कर दिया है। अदालत ने अपने फैसले में कहा है कि एससी एसटी कानून अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति की सुरक्षा के लिए है। इसका उद्देश्य झूठे मामले दर्ज करके स्कोर सेट करना नहीं है। एससी एसटी कानून का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए। अदालत ने सुप्रीम कोर्ट के विभिन्न आदेशों का हवाला देते हुए कहा है कि सभी तथ्यों, कारणों और विश्लेषण को देखते हुए ऐसा प्रतीत होता है कि लातेहार में मामला दुर्भावनापूर्ण तरीके से दायर किया गया है। आजसू ने Jharkhand में जातीय जनगणना की मांग की। बिहार में जातीय जनगणना के आंकड़ों पर जारी सियासत के बीच एनडीए की सहयोगी आजसू ने भाजपा से अलग राग आलापना शुरू कर दिया है। Jharkhand में एनडीए के घटक ऑल Jharkhand स्टूडेंट यूनियन ने सूबे में जाति आधारित जनगणना की मांग की है। रविवार को पार्टी अध्यक्ष सुदेश महतो समेत शीर्ष नेतृत्व की बैठक के बाद यह फैसला लिया गया। समाचार एजेंसी एएनआई से बात करते हुए आजसू पार्टी के विधायक लंबोदर महतो ने कहा है कि Jharkhand सरकार को अपने खर्च पर जाति आधारित जनगणना करानी चाहिए। युवा कांग्रेस का मिलन सम्मेलन संपन्न। Jharkhand में लोकसभा चुनाव 2024 में अपना प्रदर्शन बेहतर करने के लिए कांग्रेस लगातार राज्य में कार्यक्रम आयोजित कर रही है। एक तरफ प्रदेश कांग्रेस कमेटी इसके लिए सक्रिय है तो दूसरी तरफ पार्टी के सहयोगी संगठन भी तरह तरह के कार्यक्रम आयोजित कर संगठन को मजबूत करने में लगे हुए हैं। बता दें, महिला कांग्रेस, सेवा दल, ओबीसी विभाग, एनएसयूआई के बाद रविवार को Ranchi के चिरौंधी में युवा कांग्रेस ने मिलन सम्मेलन का आयोजन किया है। इसमें प्रदेश कांग्रेस प्रभारी और एआईसीसी सदस्य अविनाश पांडे भी शामिल हुए। कार्यक्रम का समापन जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया के संकल्प के साथ किया गया। नक्सलियों ने ट्रांसपोर्टरों को सुरक्षा बलों की मदद न करने की दी चेतावनी। भाकपा माओवादी के दक्षिणी जोनल कमेटी के प्रवक्ता अशोक ने एक पत्र जारी कर ग्रामीणों और वाहन चालकों को सुरक्षा बलों की मदद नहीं करने की चेतावनी दी है। पत्र में कहा गया है कि इससे पहले दी गई चेतावनी को नज़रअंदाज किया गया, जिसका खामियाजा उन्हें अपनी जान देकर चुकाना पड़ा। बता दें, कोल्हान में सुरक्षा बलों के लिए अनाज और दूसरे तरह के सामान ढोने के लिए अपने मालवाहक वाहन उपलब्ध करवाने वाले ट्रांसपोर्टरों को लेकर नक्सलियों ने चेतावनी जारी की है। उन्हें सुरक्षा बलों से दूर रहने के लिए कहा गया है। नक्सलियों ने एक पत्र जारी कर वाहन मालिकों को यह चेतावनी दी है।
Ranchi में दुर्गोत्सव की तैयारी 900 सीसीटीवी से होगी निगरानी। राजधानी में दुर्गा पूजा को लेकर एक तरफ जहां पूजा पंडालों का तेजी के साथ निर्माण किया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ Ranchi पुलिस प्रशासन की तरफ से सुरक्षित दुर्गा पूजा को लेकर तमाम तैयारियों को भी अंतिम रूप दिया जा रहा है। इस बार राजधानी Ranchi में दुर्गा पूजा के दौरान निगरानी 900 सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से की जाएगी। वहीं आग से बचाव के लिए सभी पूजा समितियों को थाना स्तर पर लिखित अंडरटेकिंग भी देना होगा। बता दें, दुर्गा पूजा के दौरान सीसीटीवी कैमरे पुलिस की बड़ी मदद करते हैं। टेट पास पारा शिक्षकों का झामुमो कार्यालय घेराव स्थगित। Jharkhand राज्य टेट सफल सहायक अध्यापक समन्वय समिति का चरणबद्ध आंदोलन जारी है। हालांकि वेतनमान की मांग को लेकर रविवार को प्रस्तावित जेएमएम के केंद्रीय कार्यालय का घेराव कार्यक्रम टेट पास सहायक अध्यापकों ने स्थगित कर दिया है। हालांकि अन्य कार्यक्रम जारी रहेंगे। बता दें, वेतनमान की मांग कर रहे राज्य भर के टेट पास पारा शिक्षकों ने पूर्व निर्धारित Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय कार्यालय के घेराव कार्यक्रम को स्थगित कर दिया। चार अक्टूबर को राज्य के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर के आवास का घेराव कर चुके राज्य भर के आंदोलनरत टेट पास चौदह हजार पारा शिक्षकों ने रविवार को झामुमो कार्यालय के घेराव की घोषणा की थी। इस संबंध में Jharkhand राज्य टेट सफल सहायक अध्यापक समन्वय समिति के संरक्षक प्रमोद कुमार ने बताया है कि झामुमो के वरीय नेताओं ने झामुमो कार्यालय घेराव कार्यक्रम स्थगित करने का आग्रह किया था। कोल इंडिया ने दिवाली से पहले कोयला मजदूरों का बोनस का दिया तोहफा। दिल्ली स्थित कोल इंडिया कार्यालय में रविवार को कोल इंडिया प्रबंधन तथा श्रमिक संगठनों की बैठक हुई। बैठक में कोयला मजदूरों को वर्ष 2022-23 में मिलने वाला पूजा बोनस पर फैसला हुआ। इस बार कोयला मजदूरों को पचासी हजार रुपये बोनस मिलेगा। बता दें कि कोल इंडिया कर्मियों के परफॉर्मेंस लिंक रिवार्ड के मुद्दे पर रविवार को दिल्ली में स्कोप कॉम्प्लेक्स स्थित कोल इंडिया के कार्यालय में करीब 11 बजे से बैठक शुरू हुई थी, जो देर शाम तक चली है। बाबूलाल मरांडी ने सीएम पर साधा निशाना। गुमला शहर के दुदुरिया बस डिपो में भाजपा की गुमला विधानसभा स्तरीय संकल्प यात्रा के तहत जनसभा हुई। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि Jharkhand का सबसे बड़ा महाजन हेमंत सोरेन का परिवार है। वर्ष 2013 में जब अर्जुन मुंडा सीएम थे और डिप्टी cm Hemant सोरेन थे, उस समय हेमंत सोरेन कांग्रेस से गठबंधन कर सीएम बन गए थे। उस समय मुंबई व अन्य महानगरों से बालू माफियाओं को बुलाकर Jharkhand के विभिन्न बालू घाटों से अवैध बालू बेचकर उन्होंने अपनी तिजोरी भरी है। धन्यवाद।